सो हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग देखेंगे मॉडर्न हिस्ट्री का दूसरा लेक्चर और फिफ्टीन पॉइंट्स तक हम लोग के हो चुके थे, फिफ्टीन या सिक्सटीन तक, और हम लोग को आज सेवनटीन से चालू करना है। और जैसे कि मैंने कल ज्योग्राफी का पीडीएफ आप लोगों को दे दिया था, Telegram ग्रुप पे शेयर कर दिया था और बहुत लोगों को नहीं मिल पा रहा था, तो मैं बता दूं कि Telegram जो चैनल है वो PARMAR नाम से, वहाँ से आप जाकर उसको डाउनलोड कर सकते हो। वैसे ही इसका भी मैं हिस्ट्री का, क्योंकि मैंने पहले जो लेक्चर लिया था उसमें इसका पीडीएफ नहीं दिया था और आप लोगों ने बोला था उस लेक्चर में, कमेंट्स मैंने आप लोगों के पढ़े थे कि इसका भी पीडीएफ दे दीजिए, तो इसका भी मैं पीडीएफ आप लोगों को Telegram में ही दे दूंगा। उसका लिंक भी जो है Telegram का ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। टेंशन मत लीजिए, अगर आपको वहाँ से नहीं डाउनलोड कर पाते हैं तो आने वाले वीडियोज़ में मैं यहीं पे आपको पीडीएफ दे दूंगा, ठीक है। वहाँ पे आप अगर ज्वाइन हो जाते हो तो वहाँ पर और भी चीज़ें मैं शेयर करता रहता हूँ इंपॉर्टेंट, तो वो भी आपको जो है मिलती रहेंगी। इस वजह से मैं आपको बोल रहा हूँ कि Telegram पे भी आप अगर जुड़ जाएंगे तो आपके लिए ही फ़ायदा रहेगा। अब बिना टाइम गंवाए शुरू करते हैं सेवनटीन से, ठीक है। सिक्सटीन पॉइंट्स तक हो चुके थे और सेवनटीन से देखना है। और देखिए फिर से वही चीज़ बोलूँ कि रेगुलर रहें, अगर आपको अच्छा स्कोर करना है एग्ज़ाम में तो रेगुलर रहें। और एक बात कि बहुत लोग इंग्लिश का बोल रहे थे कि इंग्लिश का राधिका मैम ने दो दिन क्लास लिया था और फिर क्यों इरेगुलर हो गया, तो बस कुछ दिनों का और वेट कीजिए, उसके बाद हर चीज़ रेगुलर हो जाएगी। करंट अफेयर और GK तो रेगुलर हो ही गया है, इंग्लिश भी अब कुछ दिनों का और वेट कीजिए, रोज़ आपको डेली मिलेगी, ठीक है। और आपका एग्ज़ाम से पहले पहले तक उसकी मैं गारंटी लेता हूँ कि हो जाएगा और साथ ही साथ रिवीजन भी हो जाएगा आपका, ठीक है। और मैं कोशिश करूँगा कि फ़िज़िक्स और मैथ्स की भी क्लास ऑर्गेनाइज़ की जाए। शुरू करते हैं। सेवनटीन्थ नंबर है, जब आईएनसी ने भारत छोड़ो का प्रस्ताव पारित किया तब कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? देखिए ये आपको पीडीएफ जैसे मैंने ज्योग्राफी का भी दे दिया था और ये भी दे दूंगा, तो आपको अपने आप से पढ़ें या फिर ना पढ़ें वो आप पे डिपेंड करता है, लेकिन जो मैं वीडियो डालता हूँ उससे अगर आप समझेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। ऐसा आप, अगर आप पढ़ोगे तो सिर्फ आपको आधा अधूरा नॉलेज मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर एक तरह से क्वेश्चन फॉर्मेट में है और यहाँ पर मैं पूरा डिटेल में आपको बताऊँगा, एक्सप्लेन करके उसका पूरा हिस्ट्री तक, ठीक है। तो जब आईएनसी ने भारत छोड़ो का प्रस्ताव पारित किया तो कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो अब क्वेश्चन यहाँ से जनरेट होता है कि भारत छोड़ो है क्या, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं, मैं इंग्लिश में रिपीट कर देता हूँ कि जब क्विट इंडिया का बात चली थी, कांग्रेस ने कही थी, तो उस समय कांग्रेस का प्रेसिडेंट कौन था। तो अब बात आती है कि क्विट इंडिया की बात कब चली थी, तो ये चली थी नाइनटीन फोर्टी टू में। क्विट इंडिया मूवमेंट नाइनटीन फोर्टी टू में लॉन्च हुआ था और तब उस समय के जो कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे वो थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। ये एक फैक्ट आपको इनके रिगार्डिंग याद पता होना चाहिए कि ये देश के पहले एजुकेशन मिनिस्टर थे। इसी इन्हीं के जन्म दिवस पे ही हम लोग एजुकेशन नेशनल एजुकेशन डे मनाते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपको तीन चीज़ें पता चली। और आईएनसी यानी इंडियन नेशनल कांग्रेस के बारे में पूरा डिटेल में पिछले वीडियो में बता चुका हूँ। तो और इसका मैं कोशिश करूँगा कि प्लेलिस्ट बना दूँ ताकि जो लोग जैसे नहीं नए जुड़ते रहते हैं तो वो लोग बाकी जो पुराने वीडियो देख के नए वीडियो में आएँ। तो एटीन्थ नंबर देखिए, गांधी इरविन समझौता, ये हुआ था उन्नीस सौ इकतीस में। अब ये है क्या एक्चुअली, ये जान लेते हैं। गांधी इरविन समझौता Civil disobedience movement CDM, ठीक है, ये मूवमेंट चालू हुआ था 1929 में, आप मान सकते हो 30 में वैसे चालू हुआ था, 19 कोई अगर ऑप्शन में देखिए, अगर आपको एग्जैक्ट ईयर नहीं मिलता, जैसे 1930 मैंने बोला सीडीएम लॉन्च हुआ, ठीक है, 1929 में वही, तो अगर आपके आसपास भी ईयर है तो भी आप उसको टिक करेंगे, ठीक है। तो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लॉन्च किया था गांधी जी ने और इसी के तहत जो है दांडी मार्च भी हुआ था, ठीक है, दांडी मार्च भी इसी के तहत हुआ था। तो उसी के रिगार्डिंग जो है, और उसके बाद एक और मेजर इवेंट हुआ था, फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, गोल मेज सम्मेलन जिसको बोलते हैं हिंदी में। तो ये फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई थी 1930 में। तो अब उसमें जो है कांग्रेस ने पार्टिसिपेट नहीं किया था। और ये हुई क्यों थी जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस थी, ये एक्चुअली ब्रिटिशर्स ने बुलाया था सभी इंडिया के रिप्रेजेंटेटिव्स को, यानी कि कांग्रेस से, मुस्लिम लीग से, और मतलब सभी जो प्रिंसली स्टेट्स थे उनके राजाओं को बुलाया था कि आप आइए और यहाँ पर पार्टिसिपेट कीजिए और वहाँ पर हम डिस्कस करेंगे कि इंडिया में क्या-क्या रिफॉर्म्स होने चाहिए। इंडियन नेशनल कांग्रेस ने मना कर दिया था और इंडियन नेशनल कांग्रेस ने पार्टिसिपेट नहीं किया था और उन्होंने बोला था कि आप हमारी डिमांड्स को नहीं मानते हैं और आने का वहाँ पे हमारा कोई फ़ायदा नहीं है, तो हमारी पहले तो डिमांड्स को माना जाए तभी। तो इसी वजह से जो है इरविन, लॉर्ड इरविन जो है ये और गांधी जी के बीच में एक पैक्ट साइन हुआ था और उस पैक्ट में कई सारी चीज़ें सामने आई थी, जैसे कि एक बहुत ही जो मेन चीज़ सामने आई थी, एक तो वो थी कि कांग्रेस जो है तो दूसरी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होगी, दूसरा गोल गोल में सम्मेलन होगा, उसमें पार्टिसिपेट करेगी। गांधी जी ने एग्री कर लिया था, उसमें कांग्रेस पार्टिसिपेट करेगी, पहले वाले में नहीं किया था। डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछता है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस ने कौन सी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट किया था। इस बार के कौन बनेगा करोड़पति में भी ये पूछा गया था क्वेश्चन, ठीक है। ये एक तो गांधी जी ने एग्री किया था और ब्रिटिशर्स ने क्या एग्री किया था, और ये भी हाँ दूसरा ये गांधी जी ने एग्री किया था कि जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट चल रहा है ना उसको हम ख़त्म कर देंगे। और एक और गांधी जी ने जो डिमांड रखी थी इंडियन इंडिया की तरफ से, इंडियन नेशनल कांग्रेस ने, कि जो भगत सिंह की जो फांसी है उसको रोक दिया जाए, लेकिन इस पे गवर्नमेंट नहीं मानी थी और फांसी उनको दे दी गई थी। जो कराची का सेशन हुआ था इंडियन नेशनल कांग्रेस, उसके जस्ट उसके एक दिन पहले ही फांसी दे दी गई थी भगत सिंह को, ठीक है। और वहीं पे ये सारी डिमांड्स मानी गई थी और वहीं पे गांधी जी ने भी कुछ डिमांड्स रखी थी जो कि ब्रिटिशर्स ने मानी थी, जैसे कि आ, जैसे कि जो सॉल्ट लॉ लगा रखा था, सॉल्ट पे आ, वो करने पे टैक्स लगा रखा था, उसको गवर्नमेंट ने जो है बैन कर दिया, यानी कि आप हाउस पर्पस के लिए उसको यूज़ कर सकते हो। और भी ऐसी डिमांड्स थी। बस आपको ये जो चीज़ें मैंने बताई ये याद रखनी है। और ये तो पता ही होना चाहिए कि 1931 में जो है गांधी इरविन समझौता हुआ था और राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के रिगार्डिंग मैंने सब कुछ आपको बता दिया। देखिए टेंशन मत लीजिए, अगर आपको माइंड से अभी कुछ, देखिए अगर मैं हंड्रेड परसेंट यहाँ से फेंक रहा हूँ तो ज़रूरी नहीं कि सबको हंड्रेड परसेंट ही मिले, किसी को फिफ्टी परसेंट मिलेगा, किसी को सिक्सटी, किसी को एट्टी, किसी को थर्टी मिलेगा। बस सुनते रहिए, आप ईयरफोन लगाइए, आप आराम से, मुझे पता है सर्दियाँ हैं तो आराम से कंबल के अंदर घुस के आराम से इसको सुनिए। और जब मैं क्वेश्चन करवाऊँगा तो आप आराम से देखेंगे क्वेश्चंस यहीं से होंगे। और फिर जो भी, जैसे कि अगर आपको फोर्टी परसेंट समझ में आ रहा है तो जो बाकी का सिक्सटी परसेंट है वो आपका क्वेश्चन से पूरा हो जाएगा। बस आप सुनते रहिए, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, ठीक है। नाइनटीन्थ, और हाँ जिन लोगों ने पहले पढ़ रखा है उन लोगों को तो बहुत आसानी होगी क्योंकि उन लोगों का तो रिवीजन होता जाएगा, ठीक है। तो नाइनटीन्थ नंबर देखिए, स्वराज पार्टी का गठन 1922 में किन लोगों ने किया। अब देखिए स्वराज पार्टी का जान लेते हैं क्यों हुआ। अब देखिए हर चीज़ के पीछे हिस्ट्री होती है, ऐसे नहीं कि कुछ भी बन गया वैसे ही, ठीक है। तो पहले तो स्वराज पार्टी के रिगार्डिंग दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है कि बनी कब, 1922 में बनी और सी आर दास मोतीलाल नेहरू ने बनाई। अब मैं आपको हिस्ट्री बताऊंगा तो आपको ये रटना नहीं पड़ेगा, क्योंकि फिर फ़र्क क्या रहेगा अगर आप खुद पढ़ रहे हैं और मेरे पढ़ाने में। अगर आप खुद पढ़ रहे हैं तो वैसे ही रटेंगे, अगर मैं पढ़ा रहा हूँ तो इसका क्या फ़ायदा होना चाहिए कि आपको रटना ना पड़े। देखिए 1920 में मैंने आपको बताया था ना पिछले वीडियो में, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, असहयोग आंदोलन लॉन्च हुआ था, है ना। उसके कुछ रूल्स थे। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट ने गांधी जी ने क्या कहा था कि हम लेजिस्लेटिव काउंसिल में लेजिस्लेटिव काउंसिल को बॉयकॉट करेंगे। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि हम चुनाव नहीं लड़ेंगे, लेजिस्लेटिव काउंसिल में हम जाएंगे ही नहीं। अब लेजिस्लेटिव काउंसिल या आप विधान परिषद जो भी पार्लियामेंट है ना उससे समझ सकते हो, जो इंडियन पार्लियामेंट है ना उसे समझ सकते हो कि इंडियन नेशनल कांग्रेस ने बोला कि हम चुनाव नहीं लड़ेंगे और जाएंगे ही नहीं, एक तरह से बॉयकॉट करेंगे उनका, और ताकि गवर्नमेंट ये देखे और हमारी डिमांड्स माने, ठीक है। तो इसका मतलब हुआ कि लेजिस्लेटिव काउंसिल का बॉयकॉट कर रहे थे। अब जब ये ख़त्म हो गया मूवमेंट, मैंने आपको बताया था ना क्यों ख़त्म हुआ था, चौरी चौरा इंसिडेंट हुआ था ना, इसी वजह से ख़त्म हुआ था। तो जब ख़त्म हो गया, गांधी जी जेल चले गए, उसके बाद कांग्रेस में दो हिस्सों में बट गई, दो दो हिस्से हो गई है। एक हिस्सा बोल रहा था कि जो लेजिस्लेटिव काउंसिल का बॉयकॉट कर रहे थे ना उसको ख़त्म किया जाए, यानी अब हम चुनाव लड़ेंगे और लेजिस्लेटिव काउंसिल में जाएंगे। दूसरा तबका ये कह रहा था कि नहीं, अभी भी हम लेजिस्लेटिव काउंसिल का बॉयकॉट जारी रखेंगे। तो जो पहला तबका था ना उसको बोला हम लोगों ने प्रो चेंजर्स, दूसरा जो तबका था उसको बोला नो चेंजर्स। डायरेक्ट एग्जाम में आता है। अभी प्रो चेंजर्स कौन थे? ये वही लोग थे जिन्होंने स्वराज पार्टी का गठन किया, और वो वही लोग हैं सी आर दास, मोतीलाल नेहरू और अजमल खान, तीन मेन लोग थे। और इसमें जो है, जो लोग कह रहे थे नहीं हम लोग बॉयकॉट जारी रखेंगे, उसमें बाकी कांग्रेस के लीडर्स आ गए। उम्मीद करता हूँ अच्छे से समझ गए होंगे ये है क्या। जो मैंने भी बोला ना, ये ऐसे करके प्रो चेंजर्स और ऐसे करके नो चेंजर्स। ये प्रो चेंजर्स स्वराज स्वराजिस्ट का एक नया, एक अलग नाम है, दूसरा नाम है, आप बोल सकते हो इसका। बोल ये अब मैं बोल सकता हूँ ये स्वराजिस्ट है और ये स्वराजिस्ट नहीं है, ठीक है। तो स्वराजिस्ट कौन है? जिन्होंने स्वराज पार्टी का गठन किया, और किसने किया? सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने, ठीक है।
और कहीं पे भी कुछ भी डाउट होता है आपका, माइन्यूट से माइन्यूट डाउट भी आप कमेंट में ज़रूर लिखें उसको, ठीक है। और प्लीज़ अगर मैं मेहनत कर रहा हूँ तो आप भी पार्टिसिपेट करें कमेंट सेक्शन में। कोई डाउट है आप कुछ चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें और वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर करें ताकि मुझे और मोटिवेशन मिल सके वीडियो बनाने के लिए। तो साइमन कमीशन भारत कब आया? कोई अब इसका आंसर 1927 है, कहीं पे 1928 लिखा होगा, तो ज़्यादा दिल पे मत लें चीज़ों को कि नहीं हमने तो वहाँ पढ़ा था 1928 को, क्योंकि ये हिस्ट्री है। यहाँ पे अब एग्जैक्ट डेट तो ठीक है उन्नीस तीन फरवरी यहाँ पर मैंने लिख रखा है 1927, लेकिन अगर आपको एग्जाम में 1927 नहीं होता है, एक ऑप्शन होता है 1928, एक होता है 1930, एक होता है 1950, एक होता है 1910, तो आप जाहिर सी बात है 1928 ही टिक करोगे, है ना। तो यहाँ पे वैसे तो अगर एग्जैक्ट डेट की बात करूँ तो तीन फरवरी उन्नीस सौ सत्ताईस है। अब बात करते हैं साइमन कमीशन भारत आया क्यों था। तो उस समय के आप बोल सकते हो कि जो प्राइम मिनिस्टर थे ब्रिटिश ब्रिटेन के, उन्होंने एक कमीशन बनाया, सात मेंबर्स का एक कमीशन बनाया और बोला कि तुम भारत जाओ, उसको भारत भेजा। और उसके जो चेयरमैन थे वो साइमन थे, ठीक है, साइमन, और बोला कि भारत जाओ। अब भारत भेजा कब? तीन फरवरी उन्नीस सौ सत्ताईस को। क्यों भेजा? ये बोला कि जाओ और वहाँ की जो कंडीशन है इंडिया की उसकी स्टडी करो कि वहाँ पे क्या-क्या रिफॉर्म्स लाने की ज़रूरत है और क्या सुधार लाने की ज़रूरत है, ठीक है। अब ये आ इंडिया में, लेकिन इंडियंस में जितने भी पार्टीज़ थी, चाहे मुस्लिम लीग हो, चाहे इंडियन नेशनल कांग्रेस हो, चाहे कोई भी हो, मोस्टली कुछ को छोड़ दीजिए एक दो को, लेकिन मोस्टली सबने बॉयकॉट, मतलब एक तरह से विरोध किया कि यहाँ से भाग जाओ, और साइमन गो बैक के नारे लगे। अब बात ये आती है कि मैंने आपसे अभी बोला कि साइमन को भेजा गया था रिफॉर्म्स के लिए कि जाओ देखो और क्या-क्या भारत में और सुधार करने चाहिए। तो फिर अब बात आती है कि इन्होंने क्यों विरोध किया इंडियंस ने। विरोध मात्र इस वजह से किया कि जो सात मेंबर कमीशन बनी थी उसमें कोई इंडियन नहीं था। यानी कि आप ये तो वही हो गया ना कि आपके घर में कोई दो तीन लोगों को भेजे और बोले कि इस घर में क्या सुधार होने चाहिए देखो जाके। अब उन घर वालों से ही नहीं पूछ रहे हो कि आपके घर में क्या दिक्कत है और कहाँ पे और चीज़ें होनी चाहिए, बस आपने भेज दिया। तो वही यहाँ पे हुआ कि सात मेंबर का कमीशन बनाया और सब ब्रिटिश ब्रिटिश ब्रिटिशर्स ही थे और जाके बोला कि रिफॉर्म्स के बारे में बताओ। तो इसी का बॉयकॉट किया इंडियंस ने कि ये बोला कि इंडियंस कोई है ही नहीं इसमें सात मेंबर पूरे कमीशन में, और इसी वजह से इसको वाइट वाइट मेंबर कमीशन भी बोला जाता है, वाइट मेंबर कमीशन। और इसी वजह से सिंपली जो है इंडियंस ने बॉयकॉट किया और इसको जो है साइमन गो बैक के नारे लगे, ठीक है। उम्मीद करता हूँ समझ गए होगे। अब दूसरा है आईएनसी का प्रथम अधिवेशन कहाँ पे हुआ था। बहुत ही डिटेल में आपको पिछले वीडियो में बताया था कहाँ पे हुआ था, कब हुआ था, अठारह सौ पचासी में पहले कौन थे, डब्ल्यू सी बनर्जी थे, पहले मुस्लिम कौन थे, पहले महिला कौन थी, पहले इंडियन महिला कौन थी, सब कुछ मैंने बताया था उस वीडियो में, ठीक है। उसका लिंक मैं कोशिश करूँगा डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ठीक है, तो वहाँ से आप उसको देख सकते हो। अगला है हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी का गठन किसने किया। अब देखिए हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक आर्मी, इसको आप देखो तो हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी क्या हो जाता है ये, एच एस आर ए, है ना। एक और पार्टी इससे पहले बनी थी एच आर ए, एच आर ए, इसको तो पहले जान लीजिए, ये एच एस आर ए है, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी, इसका गठन चंद्रशेखर आज़ाद ने किया था। मतलब और भी लोग थे लेकिन चंद्रशेखर आज़ाद ने। और कहाँ पे हुआ था ये आपसे पूछ लेगा, तो जो प्रेजेंट डे जो फिरोज शाह कोटला, सॉरी अरुण जेटली जो स्टेडियम है ना, वहाँ पे हुआ था। या आप बोल सकते हो स्टेडियम तो नहीं, अब देखिए फिरोज शाह कोटला में पहली बात तो ये हुआ था, जो ये Hindustan socialist republican H S R A है, इसका जो फॉर्मेशन है चंद्रशेखर आज़ाद ने किया था और फिरोज शाह कोटला दिल्ली में हुआ था। अब मैंने क्यों बोला अरुण जेटली स्टेडियम, क्योंकि ये आपको एग्जाम में पूछा सकता है करंट में कि फिरोज शाह कोटला स्टेडियम का नाम बदल कर क्या रख दिया गया, तो आपको पता होना चाहिए अरुण जेटली स्टेडियम, ठीक है। तो एच एस आर ए, ठीक है, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी, इसका मैंने बता दिया आपको। इससे पहले बनी थी एच आर ए, और इसको एच आर ए के जैसे भी मैंने बता, बताया आपको एच एस आर ए का फॉर्मेशन चंद्रशेखर आज़ाद ने किया था, ऐसे ही एच आर ए का फॉर्मेशन किसने किया था ये आपको पता होना चाहिए। तो इसके जो फाउंडिंग मतलब फॉर्मेशन में जो इन्वॉल्व थे उसमें मेन थे अशफाकुल्ला खान। आपने काकोरी केस का नाम सुना होगा, काकोरी ट्रेन रॉबरी इंसिडेंस, ये हुआ था 1922 में। ये पता है एच आर ए वालों ने ही किया था, जो हिंदुस्तान रिपब्लिकन आर्मी के जो भी मेंबर्स थे उन्होंने ही काकोरी इंसिडेंट्स को जो है अंजाम दिया था, 1922 में हुआ था। और एच आर ए का फॉर्मेशन हुआ था 1920, अगर 1921 भी आता है तो अभी आप उसको टिक करेंगे, ठीक है। अगला देखते हैं, ये बोल रहा है कि खिलाफत आंदोलन का परिणाम क्या था, तो हिंदू मुस्लिम मतभेदों में कमी आई थी। अब मैंने देखिए, आप इसमें कोई ऐसा नहीं है कि आप समझ ना पाए होंगे क्यों हिंदू मुस्लिम मतभेदों में कमी आई थी। अगर आपने पिछला वीडियो अटेंड किया तो बहुत डिटेल में बताया था क्यों, क्योंकि जो खिलाफत आंदोलन था उसको नॉन कॉपरेशन मूवमेंट यानी असहयोग के साथ मर्ज किया गया था, दोनों को मिलाया गया था। किसने मिलाया था? गांधी जी ने मिलाया था, क्योंकि खिलाफत आंदोलन का हिंदुस्तान से कोई लेना देना नहीं था, उसका लेना देना था टर्की से। टर्की में उस समय क्या था, ब्रिटिशर्स रूल करने लगे थे और वहाँ के जो कैलिफेट थे उनको हटा दिया गया था, तो मतलब पूरा वो मुस्लिम से रिलेटेड था, ठीक है। तो मुस्लिम नाराज़ थे इंडिया के भी, मतलब पूरे वर्ल्ड के नाराज़ थे, तो जाहिर सी बात है इंडिया के भी होंगे, तो इस वजह से वो खिलाफत आंदोलन ब्रिटिशर्स के खिलाफ चालू हुआ। तो गांधी जी ने सोचा कि चलो इसको जो है नॉन कॉपरेशन से मर्ज कर देते हैं ताकि एक बड़ा मूवमेंट बन सके। तो इसी वजह से नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में मेनली कौन लीडर था? इंडियन नेशनल कांग्रेस, उसमें मेनली कौन थे? हिंदू थे, तो जाहिर सी बात है हिंदू मुस्लिम मतभेदों में कमी आई। पच्चीसवां देखिए ये है कलानुक्रम, यानी कि किस कलानुक्रम में आपको लगाना पड़ सकता है, यानी कि आपको इंसिडेंस दे देगा कि चंपारण आंदोलन, असहयोग आंदोलन, दांडी मार्च, भारत छोड़ो आंदोलन, और आपको फिर जो है लगाना होगा ऑर्डर में, जो सबसे पहले हुआ उसको सबसे पहले और जो सबसे बाद में हुआ उसको सबसे बाद में। तो चंपारण आंदोलन हुआ नाइन उन्नीस सौ सत्रह में, नाइनटीन सेवनटीन में। इसके रिगार्डिंग एक इंपॉर्टेंट फैक्ट ये जान लीजिए कि गांधी जी साउथ अफ्रीका से 1915 में आए थे, उसके बाद उन्होंने एक साल भ्रमण किया 1916, और उसके बाद उनका इंडिया में सबसे पहला कोई जो सत्याग्रह था वो चंपारण सत्याग्रह ही था, चंपारण आंदोलन। और ये किस लिए था?
ये बिहार में जो है एक जगह चंपारण, वहाँ पे जो है इंडिगो जो फार्मर्स थे, जो नील की खेती करते थे, उन पे तिनकठिया सिस्टम लगा दिया गया था, यानी three by twenty of land, यानी कि तीन यानी कि अगर बीस हिस्सा है लैंड के तो उसमें तीन हिस्से में जो है आपको इंडिगो यानी कि नील की खेती करनी पड़ेगी। तो इसके खिलाफ चंपारण आंदोलन किया, तो इसमें जो मेन लीडर थे वो कौन थे? गांधी जी थे। और एक आपसे क्वेश्चन पूछता है कि इनवाइट किसने किया था गांधी जी को चंपारण में? कि एक पर्सन थे, एक आदमी थे, उन्होंने बुलाया था गांधी जी को कि प्लीज़ यहाँ पे आइए, हमारी मांगें सुनिए, देखिए और हमारे लिए रिवोल्ट, हमारे लिए सत्याग्रह कीजिए। तो वो बुलाया था किसने? ये बुलाया था, आ, मैं उनका फर्स्ट नेम भूल रहा हूँ, लेकिन शुक्ला थे वो कोई, मतलब उनका सर नेम शुक्ला था, I think Ram Prasad Shukla, ऐसा उनका कुछ नाम था, राम कुमार शुक्ला, मतलब शुक्ला तो था, लेकिन अगर आपको पता है तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा इसके रिगार्डिंग, ठीक है। अगला था, अगला है असहयोग। तो ये उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे, मैंने पूरा डिटेल में आपको बता दिया किसके अगेंस्ट था, किसने बुलाया था और कौ, कौन लीडर था, ठीक है। मतलब बैक टू बैक गांधी जी ने तीन आंदोलन किए थे। एक तो चंपारण था, उसके बाद अहमदाबाद मिल स्ट्राइक थी उन्नीस सौ अठारह में, और उसके बाद उन्नीस सौ अठारह में ही किया था उन्होंने खेड़ा सत्याग्रह, ठीक है। खेड़ा में तो वैसे मेन लीडर थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। अगला है असहयोग आंदोलन, ये हुआ था नाइनटीन ट्वेंटी में। अच्छा, अभी मुझे शायद नाम याद आ गया, राजकुमार शुक्ला, ठीक है, राजकुमार शुक्ला है, उन्होंने इनवाइट किया था गांधी जी को। तो असहयोग आंदोलन देखते हैं उन्नीस सौ बीस में हुआ था ये। तो उम्मीद करता हूँ मैं, मुझे एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है असहयोग आंदोलन क्या था, क्यों था, सब कुछ मैंने अभी भी एक्सप्लेन किया थोड़ी देर पहले, और पिछले वीडियो में तो और डिटेल में एक्सप्लेन किया था। दांडी मार्च उन्नीस सौ तीस में अभी मैंने बताया कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट हुआ था ना, सी डी एम उन्नीस सौ उनतीस में, उसी के साथ ही दांडी मार्च हुआ था और गांधी जी जो है नमक लेके चले थे और पैदल जो है उन्होंने मार्च किया था। आ, फिर है भारत छोड़ो आंदोलन, यानी कि क्विट इंडिया मूवमेंट, ठीक है, क्विट इंडिया मूवमेंट जिसको हिंदी में बोलते हैं भारत छोड़ो आंदोलन। अभी मैंने पहला ही आपको जो क्वेश्चन करवाया था इस वीडियो में यही था कि उन्नीस सौ बयालीस में हुआ था, और जो अधिवेशन पास किया था इंडियन नेशनल कांग्रेस में, उस समय प्रेसिडेंट कौन थे? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, ठीक है, अभी मैंने बताया था, पहला ही क्वेश्चन हम लोगों ने देखा था। फिर है ट्वेंटी सिक्स नंबर, स्थानीय स्वायत्त शासन किसके समय लाया गया? तो लॉर्ड रिपन। मतलब कि कुछ देखिए सारे ब्रिटिशर्स ख़राब नहीं थे, कुछ थे ऐसे जो गवर्नर्स थे, वॉइसरॉयज थे इंडिया में आए, वो उन्होंने अच्छा भी काम किया। जैसे कि लॉर्ड विलियम बेंटिक अगर मैं एग्जांपल लूँ, उन्होंने सती के, सती को इंडिया से एकदम ख़त्म किया, तो कुछ अच्छे काम भी किए। ऐसे ही उनमें से एक थे लॉर्ड रिपन, इन्होंने भी बहुत अच्छे काम किए इंडिया के लिए, और उनमें से एक था स्थानीय स्वायत्त शासन, ठीक है। और इसका अगर मैं इंग्लिश में आपको बताऊं तो ये होता है सेल्फ रूल, यानी इन्होंने सेल्फ रूल की बात कही थी कि जो भी स्थानीय, जैसे कि अगर मैं बात करूं जैसे पंचायत है करेंटली, है ना, पंचायत है, म्यूनिसिपैलिटीज़ है, उनको क्या है एक तरह से सेल्फ रूल है कि आप अपना देखिए इलाका देखिए और आप खुद रूल कीजिए उसको। तो एक्चुअली वो लॉर्ड रिपन ही लाए थे।
और वैसे तो आया था 1971 में ये लॉर्ड मायो के काल में, लेकिन लॉर्ड रिपन ने एक्चुअली इसकी बात शुरू की थी। अंग्रेजी साप्ताहिक वंदे मातरम के लेखक कौन है, ये आपसे पूछा ट्वेंटी सेवन नंबर में, तो ये अरविंद घोष है। ये आपको सिर्फ याद करना है डायरेक्टली कि अरविंद घोष जो है वंदे मातरम के जो है राइटर थे। फिर अगला बोल रहा है 1909 इंडियन काउंसिल एक्ट, ये किसके बारे में है? तो ये है सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व के बारे में। अब इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं, 1909 का इंडियन काउंसिल एक्ट है क्या, इसको और बोलते हैं, क्या बोलते हैं, Morley Minto reforms, Morley Minto reforms ये बोलते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि मॉर्ले उस समय के जो है सेक्रेटरी थे और मिंटो जो है वॉइसरॉय थे, तो उन्हीं के नाम पे पड़ गया मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स। और इस, इसको ये क्यों बोलते हैं सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व? इस वजह से बोलते हैं क्योंकि इसमें पहली बार मुस्लिम इलेक्टोरेट्स की बात कही गई थी, यानी सेपरेट इलेक्टोरेट्स फॉर मुस्लिम। अब ये होता क्या है सेपरेट इलेक्टोरेट्स फॉर मुस्लिम? ये ये होता है, सिंपल भाषा में समझिए कि मुस्लिम, अगर कोई मुस्लिम रिप्रेजेंटेटिव है, जैसे मान लीजिए कोई कॉन्स्टिट्यूएंसी है, मान लीजिए आजमगढ़ है, तो आजमगढ़ में अगर मान लीजिए कोई नेता है खड़ा हुआ है, मुस्लिम नेता, तो मुस्लिम के लिए मुस्लिम ही वोट डाल सकते हैं, हिंदू वोट नहीं डाल सकते हैं, यानी मुस्लिम को मुस्लिम ही चुनेंगे, हिंदू नहीं। तो ये होता है सेपरेट इलेक्टोरेट्स। और इसका जो है एक तरह से विरोध भी हुआ था इंडिया में। तो ये जो है 1909 का जो इंडियन काउंसिल एक्ट आया था, उस ये जिसको मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स बोलते हैं। डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछता है कि 1909 काउंसिल एक्ट को और क्या नाम दिया गया है, तो मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स। ऐसे पूछेगा 1919 के इंडियन काउंसिल एक्ट को क्या नाम दिया गया है, तो वो दिया गया है मॉन्टेग्यू चेल्म्सफोर्ड रिफॉर्म्स, वो अभी हम आगे देखेंगे। फिर अगला है ट्वेंटी नाइन्थ नंबर, पूना पैक्ट संबंधित था, किससे संबंधित था? तो ये दलित वर्ग से। अब पूना पैक्ट था क्या? पूना पैक्ट एक्चुअली मैं बता दूं, ये महात्मा गांधी और भीमराव अंबेडकर के बीच में साइन किया गया था। क्यों साइन किया गया था अब वो देख लीजिए। इस समय यानी 1932 में जो ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर थे रैमसे मैकडोनाल्ड, उन्होंने सेपरेट इलेक्टोरेट्स फॉर दलित्स की बात कही थी। अभी हमने देखा था ना सेपरेट इलेक्टोरेट्स होता क्या था, 1909 में मुस्लिम को सेपरेट इलेक्टोरेट्स दिए गए थे, वैसे ही दलित को सेपरेट इलेक्टोरेट देने की बात कही थी रैमसे मैकडोनाल्ड ने, और इसका सपोर्ट किया था भीमराव अंबेडकर ने, और इसका अगेंस्ट में गए थे, इसके खिलाफ में गए थे महात्मा गांधी। और ये महात्मा गांधी खिलाफ में गए थे कब? जब ये यरवदा जेल पूना में थे तभी। और क्यों थे? क्योंकि सिविल, मैंने आपको बताया था ना, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के बाद ये जो है जेल में, नॉन कॉपरेशन के बाद भी गए और सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के बाद ये जेल गए, यरवदा जेल में थे। उसी समय ये से पून, ये सेपरेट इलेक्टोरेट की बात की गई दलित के लिए रैमसे मैकडोनाल्ड के द्वारा, उसका सपोर्ट भीमराव अंबेडकर ने किया, लेकिन इसको बहुत अपोज किया महात्मा गांधी ने।
ठीक है, और ये बोला कि दलितों के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट नहीं होना चाहिए। मैं बार बार सेपरेट इलेक्टोरेट वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, अभी मैंने मतलब बता दिया तो उम्मीद करता हूँ कोई दिक्कत नहीं होगी। यानी कि जैसे कि अगर कोई दलित खड़ा हो रहा तो उसके लिए दलित ही वोट कर सकेंगे और कोई वोट नहीं कर सकेगा। तो उसी चीज़ के अगेंस्ट महात्मा गांधी, तो इसी वजह से एक पैक्ट साइन हुआ था, पूना पैक्ट, जिसके तहत सेपरेट इलेक्टोरेट की बात ख़त्म करने की बात अंबेडकर जी ने भी मान ली थी कि नहीं होना चाहिए। हाँ, सीटें बढ़ा दी गई थी दलितों के लिए, लेकिन सेपरेट इलेक्टोरेट का जो आइडिया था उसको यहीं पे जो है ख़त्म कर दिया गया था थ्रू पूना पैक्ट। तो उम्मीद करता हूँ आज मैं समझ रहा हूँ कि यहीं तक रखा जाए वीडियो को, क्योंकि पिछली बार बीस मिनट की थी और आप, आप लोगों ने बोला था कि इतना ही वीडियो लंबा सही रहेगा। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक कीजिएगा। हम लोग अगले यानी थर्टी से चालू करेंगे अगले वीडियो में। और अगर आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट में बताएं और वीडियो शेयर करें, और जो भी आपके डाउट्स हैं प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। और कल सुबह आपको करंट अफेयर्स की मिल वीडियो मिल जाएगी। अगर देखिए मैं, मैं पूरी अपनी तरफ से मेहनत कर रहा हूँ, आपको आपका बस सपोर्ट चाहिए। आपको सपोर्ट बस इतना चाहिए कि अगर आप को एग्ज़ाम निकालना है तो आप प्लीज़ रेगुलर रहें वीडियोज़ में, ताकि आपको उसका फ़ायदा मिल सके, चाहे नेवी के स्टूडेंट्स हो चाहे एयरफोर्स के। इंग्लिश का मैंने आपको बता ही दिया है कि वीडियोज़ जो है आपको मिलने लगेंगे, बस बस कुछ दिनों का और इंतज़ार कीजिए, रेगुलर मिलेंगी डेली, ठीक है। और टेस्ट भी होगा हर चीज़ का, करंट अफेयर का तो होता ही है, इसका भी अभी टेस्ट लूँगा मैं, और इंग्लिश का भी जैसे क्लासेस चालू होंगी राधिका मैम लेंगी उसका भी टेस्ट होगा। तो प्लीज़ बस रेगुलर रहें और वीडियोस देखने के लिए, आप सपोर्ट करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।